हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे IND versus AUS Dream11 stats plus info. Best से बेस्ट करने की कोशिश करेंगे आज भी टीम जो हमने किया था पहले दो टेस्ट मैच में, बीजीटी यानी बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी इस बार आने वाली है गावस्कर के देश में, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाले। रिटेन तो हो गई है, 2-0 तो हो ही गया है, लेकिन हमने लास्ट मैच में क्या किया, हमारा भी 2-0 हो गया है दोस्तों। दोनों मैचेस हमने विन किए हैं बहुत बढ़िया तरीके से। पहला मैच तो आपको याद ही होगा, काफी अच्छा हमने विनिंग करा था। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया पैसा निकाला इस मैच में दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपने भी अच्छा किया। सेम टीम थी जो आपसे शेयर करी गई थी फाइनल टेलीग्राम पे, ये आप देख सकते हो 3 मेंबर्स भी विन किए, 45 में से 42 कॉन्टेस्ट विन किए, केवल 3 कॉन्टेस्ट हारा था, आप ही लोगों ने मुझे हराए थे। मैंने ऑप्शन दिया था सिराज लेना है या दूसरा प्लेयर लेना है राहुल, 3 पॉइंट सिराज के ज्यादा थे, मैंने राहुल लिया था, इस वजह से आप लोगों ने मुझे हरा दिया। बाकी ये मैच 2 यहाँ पर भी काफी अच्छे हमारे पॉइंट बन गए थे। इसमें भी मैंने आपको ऑप्शन दिया था अश्विन और जडेजा में सीवीसी को यहाँ पे चेंज कर लेना जिसको ज्यादा सेफ जाना है, और बाकी वही 47 में से 43 कॉन्टेस्ट विन कर लिए, 1 लाख से ऊपर रुपए यहाँ पे भी जीत लिए। अगर आपने इसको रिवर्स किया था तो आपने और ज़्यादा जीते होंगे, क्योंकि भैया यहाँ पे जो मैं 4 कॉन्टेस्ट हारा फिर अगेन आप लोगों ने ही हराया सीवीसी रिवर्स, बाकी सेम टीम में। तो उम्मीद करता हूँ आपने बहुत ज़बरदस्त विनिंग करी है इस सीरीज में। लेकिन भैया 2 मैच से पेट नहीं भरेगा, तीसरा मैच हैट्रिक तो चाहिए जीत की, क्योंकि ये है टेस्ट मैच। लेकिन अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हो, लिंक मिलेगा आपको हमारे चैनल की वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। टेलीग्राम चैनल में जुड़ना बहुत जरूरी है, यहाँ पे मैं आपको फाइनल अपडेट्स रेगुलर देता हूँ, जरूर जुड़ जाओ, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, देरी मत करना। यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन बटन ऑन कर दो, तभी तो मजा आएगा। अभी जुड़ जाओ, बाद में नहीं तो कहोगे पीयूष भाई फाइनल टीम में चेंज होता है तो कैसे पता लगेगा। मैच खेला जाएगा होलकर स्टेडियम में, ठीक है, इंदौर में ये मैच खेला जाएगा दोस्तों। इंदौर का जो स्टेडियम है आपको पता है बहुत बढ़िया रन्स वहां रहे हैं लोकल मैचेस में भी और जो टी ट्वेंटी वनडेज रहे हैं उसमें भी। ये है भैया टेस्ट मैच। पिछले दो टेस्ट मैच हम स्टडी करेंगे, लेकिन एक्सपेक्टेड वही है कि spin to win the game, spinners game में आएंगे। ये कह सकते हो पहले दो मैचेस के मुकाबले शायद बल्लेबाज इस बार थोड़ा ज़्यादा कंफर्टेबल हो गए हो। एक रीज़न ये है कि पहले दो मैच में प्रैक्टिस ही हो गई उनकी ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स की। दूसरा, अब उनको पता है क्या एक्सपेक्ट करना है, प्रैक्टिस उस हिसाब से वो करके आ रहे हैं जो उन्होंने अभी पिछले 4-5 दिनों में किया होगा। और साथ में दोस्तों यहाँ पर थोड़ी सी बेहतर बल्लेबाजी पहले के मुकाबले एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। Now if we सी यहाँ पे दोस्तों अगर हम देखें, थोड़ा ध्यान दें कि पिछले कुछ मैचेस में क्या हुआ है, तो ये दो टेस्ट मैचेस मैं आपको दिखा रहा हूँ। एक दिसंबर 2016 का है, लेकिन ये मोर रिसेंट है, नवंबर 2019। बांग्लादेश को इंडिया ने इजीली, यहाँ पे आप कह सकते हो कि इंडिया ने बांग्लादेश को इजीली हरा दिया। बांग्लादेश ने केवल 150 की है, इंडिया ने वन, यहाँ पे 50 के जवाब में 493 फॉर 6 करके 213 पे ऑल आउट करके इनिंग से मैच जीता। 26 में से 19 विकेट फास्ट, 6 स्पिन। पीयूष भाई यहाँ तो 19 विकेट फास्ट को मिल गया, 19 विकेट फास्ट को मिल रहा है, तो यहाँ पे फास्ट ने कमाल कर दिया। बिल्कुल इस मैच में फास्ट ने कमाल किया था, इसमें कोई शक की बात नहीं है। लेकिन जो अमूमन तौर पे आप इस सीरीज में एक्सपेक्ट करोगे, दिसंबर 2016 का मैच वाला थोड़ा सा सिनेरियो रह सकता है, जहां इंडिया ने तो भैया बढ़िया स्कोर मार दिए, दोनों इनिंग्स में डिक्लेयर भी किया, बढ़िया स्कोर भी मारे। न्यूजीलैंड को 299 पे और 153 पे ऑल आउट कर दिया। 28 में से जहां 3 विकेट केवल फास्ट हो गई।
बाईस विकेट स्पिन को। ओवरऑल देखोगे 28 विकेट स्पिन को हुआ, 22 विकेट फास्ट को चौवन में से, ठीक है, चार रन आउट गए। लेकिन आप कह सकते हो स्पिन ने डोमिनेट किया, वही मैं एक्सपेक्ट करूंगा इस मैच में भी, ठीक है। दोस्तों विकेट चेक करना है, खुद इंस्पेक्ट करने, यानी कि पिच देखने आए थे स्टीव स्मिथ, जो अब ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन है, क्योंकि पैट कमिंस आज नहीं खेलेंगे। इनको क्या देखने को मिल रहा है, इनको देखने को मिल रही है हल्की हल्की सी घास, बिल्कुल ही कम घास है। मुझे लगता है कि कुछ इसका ज्यादा इंपैक्ट रहना नहीं चाहिए, लेकिन ड्रायर सरफेस दोस्तों देखने को मिल रहा है। ड्राई यानी कि स्पिन, वही चीज मैं आपको समझा रहा था। स्पिन अगेन यहाँ पे किंग होने वाला है, मुझे तो यही देखने को लग रहा है। बाकी सुबह मैं आपको और एक्यूरेट पिच रिपोर्ट दे पाऊंगा। बाकी यहाँ के सारे मैचेस देख लेते हैं दोस्तों। जितने टेस्ट मैचेस हुए हैं सबका डेटा आपके लिए आ गया। दो ही टेस्ट मैच हुए हैं एक्चुअली जो मैंने आपको पिछली स्लाइड पे दिखाए हैं। उसमें बेस्ट स्कोर आज तक रहा है मयंक अग्रवाल का, जिन्होंने 243 रन यहाँ पे कर रहे थे बांग्लादेश के मैच में। अब बेस्ट बॉलिंग फिगर्स अगर आप देखोगे ओवरऑल भी इनिंग्स में भी अश्विन की रही है, एक इनिंग्स में सात विकेट और टोटल मैच में तेरह विकेट। ये दोनों काम इन्होंने न्यूजीलैंड के सामने किए थे। दो ही मैच हुए हैं तो वही नाम बार बार मिलेंगे। इंडिया का हाईएस्ट स्कोर 557 है, लोएस्ट बांग्लादेश का 150। जो ओपनिंग पे एवरेज रन स्टैंड रहा इकतीस रन बन रहे हैं तो विकेट जा रही है। और जो इंपॉर्टेंट नंबर बल्लेबाजों को गेम में लेके आया है, एक विकेट के लिए दोस्तों अड़तीस रन बन रहे हैं। पिछले दो टेस्ट मैचेस में ये अट्ठाईस और तीस था, अब एक विकेट के लिए अड़तीस रन बन रहे हैं। पहले बल्लेबाजी करते हुए एवरेज स्कोर तीन सौ चौवन है, लेकिन इतना ड्राई सरफेस मुझे कभी भी नहीं दिखा होलकर इंदौर में, तो ये कम हो सकता है, हाई चांस है। अब आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है शुभमन गिल और रोहित शर्मा वार्म अप करते हुए इकट्ठे दोनों ने नेट्स में प्रैक्टिस करी है। थोड़ा सा इंडिकेशन ये भी है कि केएल राहुल को वाइस कैप्टनसी से हटाया गया, क्या इस मैच में बाहर होकर शुभमन गिल को स्टार्ट मिलेगा? There are significant chances, high amount of chances है। बाकी हमें कल मॉर्निंग में ही कंफर्म पता चलेगा। सो, अब दोस्तों हम यहाँ पे देख लेते हैं दूसरे स्टैट्स। टॉप स्कोरर कौन रहे हैं इस वेन्यू पे, इस ग्राउंड पे किसने कितना बढ़िया किया है। विराट कोहली ने इस ग्राउंड पे दो मैच में दो सौ अट्ठाईस मारे हैं, एक शतक भी है, सेवेंटी सिक्स का एवरेज है दोस्तों। पुजारा ने भी अच्छा किया, वन नाइनटी सिक्स रन है, नाइनटी एट का एवरेज है, एक शतक एक अर्धशतक है। जडेजा साहब इस ग्राउंड पे आउट ही नहीं हुए, दो मैच में सेवेंटी सेवन, रोहित शर्मा दो मैच में फिफ्टी सेवन, दो इनिंग्स में, जिनमें से वो एक ही बार आउट हुए हैं। विकेट्स में रवि अश्विन हर जगह कमाल करते हैं, दो मैच में अठारह विकेट है, ठीक है, तेरह तो इन्होंने आपने देखा था न्यूजीलैंड के सामने निकाले थे। शमी दो में सात, उमेश दो में पांच और जडेजा दो में चार दोस्तों, ठीक है। ये वेन्यू स्टैट्स की बात हो गई। हेड टू हेड में हमने लास्ट मैच में भी देखा था, अब इंडिया विन कर रहा है लेकिन ओवरऑल आगे ऑस्ट्रेलिया है, अपने देश में इंडिया अच्छा कर पा रहा है। लास्ट बीजीटी भी इंडिया ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हरा के आया था, तो यार काफी अच्छा किया। बत्तीस के मुकाबले तैंतालीस ऑस्ट्रेलिया को विन जरूर है, लेकिन इस मैच में भी इंडिया फेवरेट स्टार्ट कर रहा है। बीजीटी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में टू जीरो से इंडिया लीड कर रहा है। अगर आप लास्ट दो मैचेस देखना चाहो, ये ऑस्ट्रेलिया की बीजीटी क्या है इस साल के मैंने इसलिए नहीं बताया, ये हमने दोनों पिछले मैच में देखे ही है, इसका पूरा स्कोर कार्ड मैं आपको आगे दिखाने ही वाला हूँ। तो ये लास्ट ईयर के दोनों आप देख सकते हो, मैंने डिस्कस कर रखे हैं पिछली वीडियो में भी। परफॉर्मर वही रहे हैं, लेबुशाने, स्मिथ, पुजारा। गिल ने परफॉर्मेंस दिया था seven plus ninety one run important है। शमी ने और सिराज ने भी रेगुलर परफॉर्मेंस दिया था, यहाँ शमी इंजर्ड थे, सिराज का परफॉर्मेंस आया था।
स्मिथ और लेबुशाने ऑस्ट्रेलिया के वही नाम, शुभमन गिल नाम रिपीट, पुजारा का यहाँ पे भी नाम, यहाँ पे भी नाम, ये चारों तो नाम रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। जडेजा साहब ने यहाँ अट्ठाईस रन भी निकाले थे और चार विकेट भी निकाली थी। ओवरऑल हेड टू हेड में भी वही नाम आपको देखने को मिल जाएंगे, टॉप पे मिलेंगे आपको चेतेश्वर पुजारा, बाईस मैच खेले हैं, उन्नीस सौ इकतीस रन है बावन की एवरेज से। ट्रूली आप कह सकते हो बीजीटी में सबसे बेस्ट रहे हैं, पांच शतक दस अर्धशतक है। स्टीव स्मिथ कम नहीं है, ठीक है, अठारह सौ तेरह रन है, बहुत कम मैचेस में, सोलह में चौंसठ के average, eight centuries five half centuries. Virat बाईस मैच में सत्रह सौ अट्ठावन, छियालीस के एवरेज, सात शतक पांच अर्धशतक। बाकियों के भी स्टैट्स ठीक है। वार्नर इस मैच में खेलेंगे नहीं, केएल राहुल का डाइसी है, थोड़ा खेलना मुश्किल है। रोहित खेलेंगे, लबुशाने खेलेंगे, दोनों का रिकॉर्ड बढ़िया, स्पेशली लबुशाने का एवरेज काफी अच्छा है फोर्टी फोर। लेकिन इंडिया में रोहित शर्मा हमें लास्ट मैच में भी जितवा के गए, थोड़े बहुत रन काम आ जाते हैं। अश्विन के बीस मैच में एक सौ तीन विकेट, भैया ये अलग ही लीग में खेल रहे हैं। नेथन लॉयन चौबीस में एक सौ दो, जडेजा चौदह में अस्सी, इनकी भी अलग लीग चल रही है। तो अश्विन जडेजा काफी काम करे हैं। कमिंस खेलेंगे नहीं, स्टार्क आ गए हैं पंद्रह में बयालीस और मोहम्मद शमी के दस में अड़तीस विकेट है दोस्तों। तो ये कुछ काम की बात हमने कर ली हेड टू हेड रिकॉर्ड की। अब मेरे को ज्यादा बात जो करनी है वो करनी है टीम को लेके। मिचेल स्टार्क की यहाँ एंट्री हो गई है, क्या लिखा हुआ है, it's good enough, there is going to be a level of discomfort. ये खुद स्टार्क ने बोला है, मैं हंड्रेड परसेंट नहीं हूं बट हाँ मेरे को लगता है मैं खेलने को तैयार हूं। अब यहाँ पे हंड्रेड परसेंट नहीं है तो क्या टीम में लेना चाहिए, ये थोड़ा सा सोच विचार, लेकिन इन्होंने खुद बोला मैं सौ प्रतिशत नहीं फील कर रहा हूं, बट मुझे लगता है अभी टीम के लिए खेलना जरूरी है। और इस मैच में क्योंकि पैट कमिंस चले गए हैं जो उनके कप्तान थे, स्टार्क की एंट्री होने वाली है। और सिर्फ स्टार्क की ही नहीं, और भी एंट्रीज आपको ऑस्ट्रेलिया की टीम में देखने को मिलेंगी, यहाँ पे चेंजेस होने वाले हैं। देखो मैंने ओपनिंग पे ट्रेविस हेड को रखा है जो कि बहुत रिस्की है। मोस्ट लाइकली ट्रेविस हेड की जगह मैट रेनशो ओपनिंग करेंगे। मेरे को लगता है ऑस्ट्रेलिया को ये करना चाहिए, तो मैंने इनका नाम रख दिया। लास्ट मैच में जो मैंने बातें करी थी वैसे ही इलेवन गई थी ऑस्ट्रेलिया की भी इंडिया की भी, लेकिन मेरे को लगता है यहाँ पे रेनशो हो सकता है ट्रेविस हेड की जगह। पर्सनली मैं चाहूंगा ट्रेविस हेड को ओपनिंग करवा दो। उन्होंने ना वैसे टेस्ट में फाइव पे बल्लेबाजी करी है, बट क्योंकि पीटर हैंड्सकॉम्ब है, एलेक्स कैरी है, कैमरन ग्रीन की वापसी हो रही है, तो उनको भी तो एडजस्ट करना है, इस वजह से ये मैंने चेंज किए हैं। कैमरन ग्रीन की एंट्री होनी है, स्टार्क की एंट्री होनी है, कंफर्म्ड है। लेफ्ट आर्म फास्ट करेंगे स्टार्क, और यहाँ पे right arm medium pace plus बल्लेबाजी भी करते हैं कैमरन ग्रीन, तो बढ़िया ऑलराउंडर है, ठीक है। आईपीएल ऑक्शन में कितने महंगे में गए थे मुंबई इंडियंस में, कमेंट करके बता दो, ठीक है। बाकी स्पिन ट्रायो है, बट इसमें Todd Murphy, Nathan Lyon, Matthew Kuhnemann एक चेंज किया जा सकता है। If they want Lance Morris the wild thing, बहुत तगड़े पेस बॉलर है तो टीम लेके आ सकती है। स्कॉट बोलैंड भी है, बट ज़्यादा मुझे चेंजेस मतलब इतना दिख नहीं रहा कि करना चाहिए ऑस्ट्रेलिया को, ऑलरेडी ये चेंजेस तो है ही। और मिचेल स्वेप्सन भी आ गए हैं दोस्तों, आपको पता है मिचेल स्वेप्सन का सन होने वाला था, जिस वजह से लास्ट मैच वो मिस करके चले गए थे। अब आ गए हैं वापस, स्वेप्सन लेग स्पिनर टीम में आ सकते हैं और सीधा सीधा कुनेमान या फिर टॉड मर्फी को रिप्लेस कर सकते हैं। अब इनकी परफॉर्मेंस देख लेते हैं।
ऑस्ट्रेलिया की टीम तो स्ट्रांग है, लेकिन इंडिया के आगे इनको बहुत प्रॉब्लम आई है, यह हमें भी पता है। अगर आप देखोगे इनके ओपनिंग में एक ही परफॉर्मेंस आया है ख्वाजा का 81, बाकी ओपनर्स इनके रेगुलर फेल हुए। ट्रेविस हेड को मैंने इस बार ओपनिंग पे रखा है, मेरे हिसाब से करनी चाहिए। लास्ट मैच में 12 और 43 पहला मैच खेले नहीं थे। जहां आपको एन दिखे इसका मतलब not play है, जहां आपको ये साइन दिखे इसका मतलब है खेलने के बावजूद बल्लेबाजी ना करी, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना है, इंडिया में आपको फर्स्ट इनिंग्स में ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। लेबुशाने ने ठीक ठाक किया, 49 17 18 35 37 25 स्टीव स्मिथ से, लेकिन लास्ट मैच में गुस्से में थे क्योंकि बहुत खराब खेले थे। इंटरव्यू में स्टीव स्मिथ ने ये बोला मैं अपने से ना खुश था क्योंकि मैं ऐसे आउट नहीं होता, ऐसे लग रहा था मैं विकेट दे के आया हूं। इस मैच में स्टीव स्मिथ कुछ बड़ा कर सकते हैं, ध्यान देना होगा। मैं तो टीम में रखूंगा स्टीव स्मिथ को। पीटर हैंड्सकॉम्ब इकतीस छह बहत्तर जीरो not out थे पहली इनिंग्स में। एलेक्स कैरी का परफॉर्मेंस नहीं आया। बाकी बॉलिंग में नेथन लॉय ने सात विकेट निकाले थे, दोनों स्पिनर्स को भी विकेट मिले थे, टॉड मर्फी को तीन, मैथ्यू कुनेमान को दो। बल्ले से ज्यादा इनसे एक्सपेक्ट मत ही करना तो बेहतर है। तो ये इनका कुछ परफॉर्मेंस रहा था। बाकी यहाँ पे मैंने दोनों कैमरन ग्रीन और स्टार्क के आगे एन रखा है क्योंकि भैया वो खेले ही नहीं थे। ये फुल स्टैट्स प्लस इन्फो है, आप फुल स्टैट्स रीड कर सकते हो जिस भी प्लेयर का आपको करना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे खेलने के चांस बन रहे हैं काफी ज्यादा मिचेल स्टार्क और कैमरन ग्रीन के। एक बार गौर कर लो, कैमरन ग्रीन ने अठारह मैच में आठ सौ छह रन किए हैं, एवरेज भी अच्छा है पैंतीस का, छह अर्धशतक भी है, तेईस विकेट भी हैं। सो कैमरन ग्रीन ने काम किया है, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको आगे लेके आना चाहूंगा मिचेल स्टार्क के ऊपर, बाकियों के स्टैट्स आप रीड कर सकते हो, फुल स्टैट्स इन्फो है। यहाँ पे क्या किया मिचेल स्टार्क ने पचहत्तर मैच में अठारह सौ पैंतालीस रन भी मारे हैं, बाय the way run भी मारे हैं, ठीक है, और तीन सौ चार विकेट भी है। लेफ्ट हैंड बल्लेबाज, लेफ्ट आर्म फास्ट, काफी अच्छे बॉलर है, लेकिन इंडिया कंडीशंस में वो भी जब हंड्रेड परसेंट फिट नहीं है, श्योरिटी नहीं है, क्या करके देंगे। इंडिया की लाइनअप में I don't think change होना चाहिए। एक चेंज जो पॉसिबल है वो मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूं, केएल राहुल की जगह शुभमन गिल वाला। केएल राहुल को वाइस कैप्टनसी नहीं दी गई इस मैच के लिए जो वो कर रहे थे, तो हो सकता है सीधा शुभमन गिल टीम में है। दूसरी बात यह भी है वार्म अप की जो मैंने आपको इमेज दिखा दी थी, शुभमन गिल ने काफी वार्म अप में प्रैक्टिस करी है। सो ये कंप्लीटली इंडिया का डिसीजन है कौन खेलता है, बट ये इंडिया की अभी तक जो टीम रही है ऐसी कुछ रही है। टॉप ऑर्डर में आपको पुजारा भी मिल जाएंगे दोनों ओपनर्स के साथ, देन विराट मिलेंगे, विराट के साथ आपको श्रेयस अय्यर भी मिल जाएंगे, देन आपको जडेजा, के एस भरत, अक्षर पटेल, रवि अश्विन सभी थोड़ी थोड़ी बल्लेबाजी तो कर ही लेते हैं और एक्चुअली बहुत अच्छी स्कोरिंग कर रहे हैं, ठीक है। देन यहाँ पे फास्ट बॉलर्स में दोनों मोहम्मद सिराज और मोहम्मद शमी काफी अच्छे बॉलर हैं। स्पेशली शमी ने लास्ट कुछ टेस्ट में बहुत अच्छा किया है। सिराज को भी मैं रूल आउट नहीं कर सकता, स्पेशली अगर हम बीजीटी यहाँ पे जीतते हैं, तीन मैच फाइनल में जाते हैं, तो मुझे लगता है जो डब्ल्यूटीसी का फाइनल है उसमें सिराज इंडिया के मेन बॉलर रहेंगे, अनलेस बुमराह की कमबैक हो जाती है। सो ये दोस्तों इंडिया की कुछ परफॉर्मेंसेज रही है, काफी अच्छी परफॉर्मेंस तो नहीं रही, लेकिन बॉलर्स ने गेम में रखा है जो इंडिया के कह सकते हो इक्के रहे हैं, चाहे बल्लेबाजी हो चाहे गेंदबाजी, रविंद्र जडेजा, रवि अश्विन और अक्षर पटेल। क्योंकि अक्षर पटेल का स्कोरिंग देखो चौरासी और चौहत्तर, इतना तो भैया हमारे बल्लेबाजों ने नहीं मारा रोहित को छोड़ के। बाकी रोहित ने पहले मैच में एक सौ बीस किए, बत्तीस और इकतीस, केएल राहुल फ्लॉप हुए हैं। चेतेश्वर पुजारा का लास्ट मैच में इकतीस नॉट आउट बढ़िया था, उससे पहले दो इनिंग्स अच्छी नहीं थी। विराट ने पहले मैच में बारह किए, दूसरे में चौवालीस और बीस।
श्रेयस अय्यर ने पहला मैच खेला नहीं, दूसरे में चार और बारह। श्रेयस से एक्चुअली बेहतर एक्सपेक्ट करता हूँ। बाकी यहाँ पे काफी अच्छा किया जडेजा ने, छब्बीस रन और दस विकेट दूसरे मैच में, पहले मैच में सत्तर और सात विकेट। कोना शिखर भरत भी डिसेंट सा खेले, कुछ बेस्ट नहीं करे, लेकिन विकेट कीपिंग से पॉइंट दे सकते हैं। सो ये बाकियों का परफॉर्मेंस है, इन सबने तो विकेट निकाली ही है। सिराज को एक ही विकेट मिली है, शमी को सात विकेट टूर्नामेंट में, अक्षर को विकेट कम मिली है बट रन आ गए चौरासी और चौहत्तर। बाकी जो किंग है रवि अश्विन तेईस प्लस आठ विकेट, सैंतीस प्लस छह विकेट। जडेजा ने तो अलग ही यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया को मारा इस बार, मतलब वो प्रिपेयर करके आ गए। उन्होंने अश्विन जैसे चार बॉलर को नेट्स पे बुलाया था, दो तमिलनाडु के थे, एक मध्य प्रदेश का भी था, तो वो सबने आके बॉलिंग करी थी, अश्विन के एक्शन को रेप्लिकेट किया था। लगता है ऑस्ट्रेलिया उनको तो आके खेल गई है, लेकिन भैया जडेजा को कहाँ से लेके आओगे, जडेजा उनको तंग करते जा रहे हैं। तो ये रही है कहानी इंडिया की टीम की। अब इंडिया के भी हम फुल स्टैट्स इन्फो देख लेते हैं। सभी प्लेयर का स्टैट्स है, आप एक बार शुभमन गिल पे नजर डालना चाहो तो तेरह मैचेस में पच्चीस इनिंग्स में सात सौ छत्तीस रन, बत्तीस का एवरेज है, एक शतक चार अर्धशतक है। ऑस्ट्रेलिया को वैसे ही इन्होंने ऑस्ट्रेलिया में जाके रन मारे थे। बॉलिंग में भी आप स्टैट्स रीड कर सकते हो, ठीक है, ज्यादा कोई चेंज की मैं उम्मीद कर नहीं रहा हूँ, ठीक है। बाकी यहाँ पे अगर आगे आओगे तो आपको अब देखने को मिल जाएंगे मैचअप्स। देखो मैचअप्स में मैंने कहीं जगह लिखा हुआ है एम टू और एम वन, मतलब पहले मैच में एम वन में आउट किया था, ठीक है, एम टू का मतलब है दूसरे मैच में आउट किया था। अब क्योंकि टेस्ट मैच है, दो जगह एम टू है। फॉर एग्जाम्पल के एल राहुल के आगे मैच टू में दोनों बार नेथन लॉयन ने इनको आउट किया, आपको ये पता लग गया, टोटली भी छह बार आउट किया है, ठीक है। टॉड मर्फी ने एक बार आउट किया है, स्टार्क ने दो बार आउट किया है, नेथन लॉयन ने इनको दो बार आउट किया है, मैच टू में भी आउट किया है, इनफैक्ट इनफैक्ट टोटल सात बार आउट किया है, जिसमें मैच टू में भी आउट किया है। पुजारा भैया मर्फी के आगे आउट हुए हैं एक बार, ग्यारह बार नेथन लॉयन के आगे इंक्लूडिंग मैच टू। मिचेल स्टार्क ने भी इनको दो बार आउट किया है। ऐसे आप विराट कोहली का देख सकते हो, मर्फी ने इनको एक्चुअली इस सीरीज में दोनों मैचेस में एक एक बार आउट किया है, कुनेमान ने इनको मैच टू में आउट किया, नेथन लॉयन ने सात बार आउट कर रखा है, स्टार्क ने तीन बार आउट कर रखा है दोस्तों, ठीक है। ये रही है विराट कोहली की कहानी। श्रेयस अय्यर दोनों मैचेस, मतलब एक ही मैच खेले दोनों इनिंग्स में, एम टू और एम टू का मतलब मैच टू की दोनों इनिंग्स में इनको आउट किया है नेथन लॉयन ने, ठीक है। रविंद्र जडेजा यहाँ पे एक्चुअली टॉड मर्फी का शिकार बने हैं दो बार, नेथन लॉयन तीन बार, मिचेल स्टार्क एक बार, रवि अश्विन एक बार टॉड मर्फी के, पांच बार नेथन लॉयन और तीन बार मिचेल स्टार्क। मिचेल स्टार्क ने इनको प्रीवियसली कई बार आउट किया है। ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज ट्रेविस हेड मुझे लग रहा है ओपनिंग पे आ गए हैं तो मैंने नाम यहाँ रख दिया, मुझे लग रहा है आएंगे, ठीक है। तीन बार आउट हुए शमी के आगे, दो बार अश्विन के आगे इंक्लूडिंग दिस मैच, एक इनिंग्स में इनको शमी ने भी आउट किया था, सिराज और कुलदीप के आगे एक बार। नाउ पहले मैच में सिराज ने इनको आउट किया था उस्मान ख्वाजा को, और अश्विन ने दूसरी इनिंग्स में। शमी ने भी आउट किया है पिछले मैच में दोनों इनिंग्स में, जड्डू भाई ने, जडेजा भाई ने, सर जडेजा ने आउट किया था, कुलदीप और उमेश ने भी एक एक बार कर रखा है, ठीक है। मार्नस का सबसे बड़ा स्ट्रगल जडेजा क्या आ गया है इस सीरीज में, चार जो इनकी विकेट गई है ना, चार बार आउट हुए इस सीरीज में, पहले मैच में दो बार, दूसरे मैच में दो बार, जडेजा ने तीन बार आउट किया है, एक बार आउट किया अश्विन ने, ठीक है। ओवरऑल भी जडेजा ने इनको सबसे ज्यादा तंग किया है। सिराज शमी ने भी आउट किया है, उमेश ने भी आउट किया है, स्टीव स्मिथ को रवि अश्विन ने आउट किया दोनों दोनों इनिंग्स में सेकंड टेस्ट की, बाकी जडेजा ने आउट कर रखा है, उमेश ने आउट कर रखा है चार बार, एक बार सिराज और शमी ने भी आउट कर रखा है, ये भी आपको पता रहना चाहिए। बट हम यहाँ पे आ जाते हैं एलेक्स कैरी पे, इनको तो मुझे लगता है अश्विन ने आउट किया होगा बिल्कुल।
तीन बार अश्विन ने ही आउट किया, लेफ्ट हैंड बैट्समैन को वैसे ही अश्विन टिकने नहीं देते। हैंड्सकॉम जडेजा के आगे आउट हुए हैं, ठीक है, पहले मैच में भी दूसरे मैच में भी। एक मैच में इनको अश्विन ने भी आउट किया, शमी और कुलदीप ने भी आउट किया। कैमरन ग्रीन को देख लो, रवि अश्विन ने एक बार, सिराज ने दो बार किया। लेकिन अब मैचेस इंडिया में है, कैमरन ग्रीन का बड़ा टेस्ट होगा, इनको एक्सपीरियंस इंडिया में खेलने का उतना नहीं है, टी ट्वेंटी में है लेकिन लॉन्ग फॉर्मेट में नहीं है। अब दोस्तों मेरी फेवरेट एप्लीकेशन Exchange22 test में हमने सीरीज में बाय सेल किया अश्विन को, ठीक है, 290 में 280 में, 230 40 पॉइंट तो ऑलरेडी हो गए। अश्विन एक मैच में और बढ़िया खेल जाए हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। अब मैट रेनशो हमने सेल मारा, मिचेल स्टार्क सेल मारा है, मोहम्मद शमी को सेल किया रिस्क लेके, ये एक बड़ा रिस्क है, ठीक है। स्कॉट बोलैंड और ट्रेविस हेड को सेल किया, ट्रेविस हेड मुझे पसंद बहुत है बट इंडियन कंडीशंस में मैं सेल कर रहा हूँ। मल्टी बैगर में अक्षर अश्विन जडेजा को मैंने लिया है, इसमें एक नाम की और एंट्री कर लो, रिस्क लेना है जिसको स्मिथ, क्योंकि ये बड़े प्लेयर हैं, ठीक है, गुस्से में है, कुछ करके दे सकते हैं आपको। अगर आपने डाउनलोड नहीं करी ना Exchange22, बहुत कुछ मिस कर रहे हो, one of the best fantasy experience miss कर रहे हो। लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, कोड है फोरकास्ट, डाउनलोड करते ही फिफ्टी रुपीज मिलेंगे, केवाईसी करते ही पचास रुपए मिलेंगे, जिससे आप खेल सकते हो भैया, बोनस नहीं है वो, केवाईसी करो और मिलेंगे। पहले डिपॉजिट करते हो हजार रुपए, सत्रह सौ रुपए आपके अकाउंट में आएगा, जिसमें दो सौ रुपए एक्स्ट्रा कैश, पांच सौ और बोनस भी मिलेगा, ठीक है। तो मस्त एप्लीकेशन है, डाउनलोड करो with code forecast, because with forecast you will be elite. Give away winners के नाम अनाउंस हो जाएंगे, आज आपको मिल जाएंगे, और वो सभी जो गिव अवे विनर्स थे, जितने भी हमने वुमेन वर्ल्ड कप के गिव अवे विनर्स सबको प्राइज दिया है जिन्होंने थ्रेशोल्ड को क्रॉस किया था, उन सबको प्राइज मिल जाएगा कल के दिन में, ठीक है। चलिए अब हम आगे अपनी टीम क्रिएट करने चलेंगे। तो दोस्तों हम आगे अपनी टीम क्रिएट करने। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको सबसे पहले मिल रहा है एलेक्स कैरी। देखो यार विकेट कीपिंग सेक्शन में लास्ट मैच में जो पीटर हैंड्सकॉम्ब ने किया ना, उन्होंने कर दिया कंफ्यूज। सेवेंटी नॉट आउट की इनिंग्स जो खेली इन्होंने, वो दर्शाता है इनकी बल्लेबाजी स्किल्स काफी अच्छी है, लेकिन ये विकेट कीपिंग नहीं कर रहे। विकेट कीपिंग करेंगे एलेक्स कैरी और लेफ्ट हैंड बल्लेबाजी भी आपको देते हैं। दूसरी तरफ कोना श्रीकर भरत है इंडिया से, ईशान किशन नहीं खेलेंगे। कोना श्रीकर भरत बल्लेबाजी के साथ साथ विकेट कीपिंग आपको देते हैं। सो ये सेक्शन बहुत इंटरेस्टिंग हो गया है, लेकिन मैं सेफ गया हूँ, मुझे विकेट कीपर भी चाहिए। टेस्ट मैच में विकेट कीपर की इंपॉर्टेंस हाई है, इस वजह से मैं एलेक्स कैरी को ले रहा हूँ। लेकिन हो सकता है अगर मेरा मन किया मैं एलेक्स कैरी की जगह पीटर हैंड्सकॉम्ब को भी ले सकता हूं दोस्तों। टोटली मेरा कॉल रहेगा जो फाइनल टाइम पे मैं लूंगा, जो मुझे क्रम दिखेगा, जो मुझे कंडीशंस दिखेंगे उसके हिसाब से। अभी मैंने एलेक्स कैरी को दोस्तों थोड़ा ज़्यादा बैक किया अपनी टीम में, ठीक है। मैं दोस्तों बल्लेबाजी पे आ गया हूँ, जहां मैंने रोहित शर्मा को चयन किया है, उनका चुनाव किया है। दोनों टेस्ट में इंडिया के लिए काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी करी है। मैं मानता हूँ पहले टेस्ट में ज़्यादा बड़ी इनिंग्स आई, दूसरे में नहीं, बट अगर आप देखोगे काम की इनिंग्स थी वो तीस ऐसे ऐसे रन एक टफ विकेट पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। So Rohit Sharma high on confidence है पिछले दो मैचेस के बाद, उनको तो मैं टीम में लेकर चलूंगा। विराट कोहली, रन मशीन विराट कोहली, इस सीरीज में वो रन मशीन हमें नहीं देखने को मिली, but he we know that कि क्या उनकी कैपेबिलिटी है, जिस वजह से मैं विराट कोहली को बैक करना चाहूंगा, टीम में रखूंगा। बड़े खिलाड़ी हैं, बड़े सिचुएशंस में आकर रन करते हैं, होपफुली इस मैच में कुछ विराट कोहली बड़ा करके दे। मार्नस लबुशाने को लोगों ने ड्रॉप करा है, कुछ लोगों ने सिलेक्शन गिरा है नाइन्टी से सेवेंटी फाइव पे, but I think he is very important for Australia. ये और स्टीव स्मिथ सबसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, मैं दोनों को नहीं छोड़ूंगा, ठीक है। मैंने इनको भी लिया है। उस्मान ख्वाजा को मैं नहीं पिक कर रहा हूं दोस्तों, लास्ट मैच में अस्सी के बावजूद टेक्निकली वेरी साउंड प्लेयर, इंपैक्टफुल प्लेयर है, अच्छे रन कर सकते हैं, बट मेरे को लगता है कहीं ना कहीं दो बार जडेजा ने भी आउट कर दिया, रवि अश्विन भी हैं, क्योंकि ये लेफ्टी है, मैं थोड़ा सा रिस्क नहीं ले रहा हूँ, मैं स्टीव स्मिथ के साथ जा रहा हूँ। लास्ट मैच में आउट होने के बाद इन्होंने काफी नाराजगी दिखाई खुद से, इनके जो वर्ड्स थे कि इस तरीके से मैं आउट हुआ, मुझे खुद को लग रहा था कि भैया ये मैं करके क्या हूँ, जो मुझे टेस्ट में कभी पहले नहीं लगा। मुझे लगता है बड़े प्लेयर हैं, गलती से सीखते हैं, जल्दी सीख सकते हैं, मैं स्टीव स्मिथ को बैक करके चलूंगा। पुजारा भैया फोरकास्ट फैमिली के तो फेवरेट है ही पुजारा भैया, लेकिन वन डाउन पे आएंगे। भैया देखो परफॉर्मेंस अच्छी है, लास्ट मैच में थर्टी किया, रिसेंट फॉर्म अच्छी है, लेकिन मैं बड़ा इंपैक्ट अभी तक नहीं देख पाया पुजारा से, जिस वजह से मैं अभी नहीं ले रहा हूँ। मेरे को आगे बॉलर से लगता है ज़्यादा इंपैक्ट मिलेगा, अक्षर ने रन कर दिए, अश्विन जडेजा, तो मैं पुजारा को नहीं ले रहा हूँ। शुभमन गिल का हाई चांस ऑफ प्लेइंग मैंने आपको वो दिखाया था, वो जो वार्म अप हो रहा था उसमें रोहित के साथ नेट्स में बल्लेबाजी कर रहे थे, ठीक है। लोकेश राहुल है, ये अगर नहीं खेलेंगे तभी खेलेंगे शुभमन गिल, लेकिन इंपैक्टफुल इनिंग्स नहीं आया, प्लेयर बड़े हैं, कभी भी चल सकते हैं, खेलते हैं तो। श्रेयस अय्यर से मैं बेहतर एक्सपेक्ट कर रहा था, स्पेशली स्पिन कंडीशंस में, लेकिन वो देखने को अभी तक दोस्तों नहीं मिला जो हम उम्मीद करते हैं श्रेयस से पिछले मैच में। सूर्य कुमार यादव अभी नहीं खेलेंगे, मैट रेनशॉ खेलते भी है तो मैं नहीं लूंगा, बिल्कुल ही खराब खेले, मुझे सीरीज से पहले इनसे एक्सपेक्टेशन थी बट अब नहीं है उतनी, ठीक है। डेविड वार्नर प्लेयर बढ़िया है बट अब अवेलेबल नहीं है, घर जा चुके हैं, तो इनकी बात करने का फायदा नहीं है, ठीक है, आईपीएल के लिए आएंगे। जडेजा साहब को लेना पड़ेगा, एक तरफा कंगारुओं को रोक के रखा है पिछले मैच में दस विकेट, उससे पिछले मैच में भी विकेट, रन भी मार जाते हैं। सो सर जडेजा तो आपकी टीम में रहने चाहिए, सीवीसी के भी बहुत ही अच्छे विकल्प है। रवि अश्विन, खौफ है इनका ऑस्ट्रेलिया को, काम करके जा रहे हैं जडेजा, लेकिन वो खौफ है क्योंकि भैया अश्विन में स्किल है, रन्स भी कर देते हैं कंट्रीब्यूट, ट्रूली एन ऑलराउंडर। दोनों मेरे हिसाब से वर्ल्ड के बेस्ट ऑलराउंडर्स में गिनती करता हूँ, स्पेशली अगर सब कॉन्टिनेंट कंडीशंस हो, मैं इनको लेकर ही जाऊंगा दोनों को। अक्षर भैया सत्तर सत्तर रन मार रहे हैं, स्पिन गेंदबाजी भी कर सकते हैं, उनको भी मैं क्यों छोड़ूं मेरे भाई जो स्पिन भी कर सकता है। मान तो जडेजा ज्यादा काम कर रहे हैं, बॉलिंग से कम नहीं कर पाए अक्षर अभी, लेकिन बल्ले से ही इतना आइकॉनिक काम करके दे रहे हैं कि इंडिया के बेस्ट प्लेयर बन के आ रहे हैं बल्ले से, सो मैं इनको लेके चल रहा हूँ। ट्रेविस हेड एक विकल्प है, एग्रेसिव नेचर के प्लेयर है, एग्रेसिव प्लेयर ही चल रहे हैं इस सीरीज में जो तेजी से आकर रन करने की कोशिश कर रहा है। Travis Head could be your go to guy, उनको आप ले सकते हो, रोहित की जगह लेना है, स्टीव स्मिथ की जगह लेना है, आपका कॉल है, लेकिन खराब प्लेयर नहीं है, ले सकते हो, ठीक है। कैमरन ग्रीन का एंट्री हो गया, रन्स के साथ आपको मीडियम पेस देते हैं, अगेन अ गुड ऑप्शन, ये भी एग्रेसिव नेचर के प्लेयर है। मुझे लगता है ये और ट्रेविस हेड मेन रहेंगे। अगर लेबुशाने स्टीव स्मिथ संभाल के चलते हैं थोड़ा, ये दोनों तेजी से खेल के चलते हैं, तो मुझे लगता है ऑस्ट्रेलिया फाइट दे सकता है। एश्टन आगर भी घर चले गए हैं, अगर घर चले गए आगर तो हम क्यों बात करें उनकी, है ना। बल्लेबाजी की बात हो गई, ऑलराउंडर्स की बात हो गई, गेंदबाजी में आते हैं नेथन लॉयन। लॉयन ने एकदम वैसे लॉयन वाला ही परफॉर्मेंस दिया, सिंगली अगर आप देखोगे अकेले ही काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिया ऑस्ट्रेलिया से बॉलिंग में लास्ट मैच में। इंपैक्टफुल प्लेयर अगेन, इंडिया के आगे काफी आउट भी किए हैं, हेड टू हेड में रिकॉर्ड आपने देखा, मेन ऑफ स्पिन बॉलर हैं। मोहम्मद शमी को आप बैक कर सकते हो, मैं थोड़ा फास्ट बॉलर्स के लिए नहीं स्पिनर्स के लिए जा रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा शमी को विकेट नहीं मिलेंगे, हो सकता है दो तीन विकेट मिल भी जाए, तीन चार भी मिल जाए, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ एक स्पिनर को ही लेने का, ये मेरा कॉल है, मैंने ये किया है, आप मोहम्मद शमी चाहते हो ले सकते हो। टॉड मर्फी का भी मुझे थोड़ा सा डाइसी लग रहा है खेलना, फिफ्टी फिफ्टी लग रहा है, देखते हैं खेलते हैं कि नहीं, बट इनमें से और कुनेमान में से मुझे लगता है एक बंदा बाहर जाएगा, मिचेल स्वेप्सन आ सकते हैं टीम में, ठीक है। मोहम्मद सिराज है, अच्छे विकल्प है, लेकिन इनसे बेहतर इस सीरीज में शमी ने किया अभी, तो वो भी एक विकल्प है। पैट कमिंस अब अवेलेबल नहीं है, Mitchell Starc left arm fast करेंगे, आ गए हैं स्क्वाड में।
Matthew Kuhnemann left arm spinner है, खेल सकते हैं। स्टार्क थोड़ी बल्लेबाजी भी करते हैं। हेजलवुड इंजर्ड है, कुलदीप यादव को इंडिया मौका नहीं दे रहा, उमेश को मौका नहीं दे रहा, और उमेश यादव आई थिंक अभी अवेलेबल भी नहीं है, इनके फैमिली में डेथ हुई थी इस वजह से। स्कॉट बोलैंड है, अभी ये भी नहीं खेलते भी है तो मैं ध्यान नहीं दूंगा, लेकिन लैंस मॉरिस एक बढ़िया वाइल्ड थिंग बॉलर है। वाइल्ड थिंग इनका निकनेम है क्योंकि तेजी से डालते हैं। इंडियन कंडीशन में शायद अभी हेल्प ना हो मे बी, लेकिन फोर्थ टेस्ट वॉच आउट अगर ये फोर्थ टेस्ट में खेलते हैं तो ठीक है, तब बात करूंगा। फोर्थ टेस्ट का एनालिसिस स्पेशल रहेगा क्योंकि शायद वहां स्पिन ट्रैक ना देखने को मिले, फास्ट ट्रैक देखने को मिले, इसलिए इंटरेस्टिंग रहेगा। और स्वेप्सन का अनअवेलेबल आ रहा है, बट ये अवेलेबल हो गए हैं, खेलते हैं कि नहीं वो देखना होगा। मुझे लग रहा है खेलेंगे, मैंने स्वेप्सन को डायरेक्ट टीम में डाल लिया है, मुझे लगता है खेलेंगे। अब यहाँ पे अगर टॉड मर्फी खेलते हैं मेरे फाइनल बॉलर वो हो जाएंगे, बट क्योंकि अभी डाउटफुल है मैं जा रहा हूँ कैमरन ग्रीन के साथ, ठीक है। मैंने अभी अपनी ये टीम करी है दोस्तों, ये फिलहाल मेरी टीम है, इसमें आपको जो लगता है चेंज करना है आप कर सकते हो, कोई आपको मना ही नहीं है। There are room for changes which you can do, लेकिन मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन इन्हीं दोनों में रहेंगे, कोई सोच विचार ही नहीं है। रवि अश्विन और जडेजा में ही मेरे सीवीसी रहेंगे, किसको मैं कैप्टन करता हूँ किसको वाइस कैप्टन, ये टेलीग्राम पे आपको फाइनल पता लगेगा। लेकिन अभी दोस्तों मैं कैप्टनसी जडेजा को दे रहा हूँ, वाइस कैप्टनसी मैं दे रहा हूँ रवि अश्विन को, ठीक है। ये मैंने काम किया, लेकिन मैं इसका रिवर्स कर सकता हूँ, मुझे मन किया तो। बाकी आप यहाँ पे चेंजेस कर सकते हो, आप विकेट कीपर में बदलाव कर सकते हो, आपको बॉलर में बदलाव करना है वहां कर सकते हो। मैं थोड़ा रिस्की टीम से गया हूँ, पर्सनली मुझे लगता है टेस्ट में ये टीम मेरे लिए वर्क करती है, तो मैं इस टीम के साथ जा रहा हूँ। विकेट कीपर का थोड़ा देख के चलना, वहां रिस्क रह सकता है। अगर आपको लगता है दोस्तों हेल्प हुई तो यार एक सब्सक्राइब करके जाना यार, बहुत मेहनत से वीडियो बनती है आपके लिए। लाइक करोगे बहुत बढ़िया लगेगा, सब्सक्राइब करोगे तो सबसे बढ़िया लगेगा, लेकिन फिर नोटिफिकेशन और ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना, वो घंटी दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना, तभी कल नोटिफिकेशन आएगी, कल कभी ऐसे मैं कर पाऊंगा आपको हेलो दोस्तों, ठीक है। तो इसलिए कल मिलूंगा अब आपको।